हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुमरमा आप सभी का स्वागत करता हूं Balaji study motion चैनल पर। स्टूडेंट्स, कल की क्लास में मैंने आप लोगों को Class 12 की मैथमेटिक्स के अंतर्गत NCERT बुक से एक नया चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट किया था जिसका नाम था सारणी। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स का ये कमेंट आया है कि सर जो है समाकलन पढ़ाया जा रहा था उसकी क्लासें भी आप रेगुलर रखिए। तो मैंने सोचा कि जो स्टूडेंट्स समाकलन पढ़ रहे थे तो उनको एक दिन हम समाकलन की क्लास प्रोवाइड कर देते हैं और जो स्टूडेंट्स नए सिरे से पढ़ाई करना चाह रहे हैं उनके लिए सारणी की क्लास एक दिन अपलोड कर देते हैं। ठीक है, यानी एक दिन सारणिक एक दिन समाकलन, इस तरीके से क्लासें आपको मिलती रहेंगी। नहीं जो चैप्टर नहीं पढ़ाया उसकी भी क्लासें आपको मिलती रहेंगी नए नए चैप्टर की, और जो है समाकलन की भी क्लासें आपको मिलती रहेंगी। तो चूंकि ये बड़ा चैप्टर है ये भी आपका होता चलेगा, ठीक है ना, तो इससे आपको बोरियत भी नहीं महसूस होगी, ठीक है ना। तो आज की क्लास में हम आप लोगों को समाकलन चैप्टर के अंतर्गत जो कि आपकी सेकंड बुक है उसमें मैंने आप लोगों को प्रश्नावली 7.3 के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 7 तक के प्रश्नों को सॉल्व करा दिया था। अगर आपने इसके पहले की क्लास को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, वहां से आप देख सकते हो। यानी समाकलन चैप्टर की अभी तक मैंने 7 क्लासों को अपलोड किया है, आप देख सकते हो। तो आज हमारी जो है समाकलन की 8वीं क्लास है, इसमें मैं एक्सरसाइज 7.3 की क्वेश्चन नंबर 7 के आगे के क्वेश्चन यानी 8, 9, 10 ये सब मैं क्वेश्चन बताऊंगा, यानी इस प्रश्नावली को ही खत्म करने वाला हूं। इसलिए पूरी क्लास को ध्यान से देखिएगा, कहीं पर मत जाइएगा, क्योंकि यही ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं और आप जब पूरा नहीं पढ़ते हो तो वहाँ पर सॉल्व नहीं कर पाते हो, क्योंकि लास्ट में बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने से आप नहीं पास होगे, आपको पढ़ना पूरा पड़ेगा, है ना। तो एक बार पढ़ लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 8 में क्या बोला जा रहा है। आपसे बोला जा रहा है कि जो भी फलन दिए गए हैं, ठीक है, इनका आपको समाकलन करना है। तो प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन आप लोगों को शायद बताया जा रहा था। तो देखते हैं यहाँ पर, देखिए यहाँ पर आपको फलन दिया गया वन माइनस कॉस एक्स अपान में वन प्लस कॉस एक्स, इसका समाकलन करना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको आई के बराबर मान लेते हैं। जो भी फलन दिया होता है हमें समाकलन करना है वन माइनस कॉस एक्स अपान में वन प्लस कॉस एक्स का। क्योंकि ये फलन एक्स के पदों में है तो यहाँ पर लिख देंगे हम डी एक्स। फलन जिसके पदों में होता है उसी के सापेक्ष समाकलन होता है, उसी के सापेक्ष अवकलन होता है। मैंने आप सभी को अच्छे तरीके से बताया है। यहाँ पर देखिए जब आपको फलन ऐसा दिखाई दे तो कॉस एक्स का हाफ एंगल वाला ऐसा फार्मूला लगाइए जिससे वन कैंसिल हो जाए। देखिए कॉस ए के हाफ एंगल के चार फार्मूले होते हैं। पहला होता है cos square A by two minus sine square A by two, जिसको नहीं पता होगा नोट कर लीजिएगा। दूसरा होता है कॉस ए का हाफ एंगल का formula two cos square A by two minus one. तीसरा होता है कॉस ए का हाफ एंगल और formula one minus two sine square A by two. चौथा होता है कॉस ए का एक टेन के पदों में होता है, वो यहाँ पर लिखने की कोई जरूरत नहीं है, इसी से आपका काम चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, I equal to आपका हो जाएगा वन माइनस, यहाँ पर कॉस एक्स का फार्मूला लगाएंगे जिससे ये वन कैंसिल हो जाए, तो हम फार्मूला लगा देंगे one minus two sine square, तो वन माइनस जैसे ही लगाएंगे बाहर माइनस तो ये प्लस हो जाएगा टू साइन स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर ए के स्थान पर एक्स है तो ये एक्स बाई टू हो जाएगा, अपान में वन प्लस यहाँ पर कॉस एक्स का ये वाला फॉर्मूला लगा दीजिए two cos square x by two minus one और ये आपका हो गया डी एक्स, है ना। अब देखिए ये माइन प्लस वन ये माइनस वन जीरो हो गया, ये माइनस वन ये प्लस वन ये आपका जीरो हो गया कुल मिला के, और ये दो से दो भी कैंसिल हो जाएगा, तो I equal to आपको मिल जाएगा sine square x by two upon में cos square x by two, जो कि आपका बन जाएगा tan square x by two. अब समाकलन के सूत्र में tan square x by two यानी टेन स्क्वायर एक्स के फलन का तो आप लोगों ने समाकलन सीखा नहीं है, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, टेन स्क्वायर एक्स को जो है सेक के पदों में चेंज करोगे। तो चलिए भाई चेंज कर लेते हैं। अब ये आपका क्या हो जाएगा, इसको देखिए आप लिख सकते हो I equal to sec square x by two, है ना, और माइनस वन, तो माइनस वन डी एक्स का आप अलग कर दीजिए। तो I equal to यहाँ पर आप क्या करते हो, एक्स बाई टू बराबर टी मान लेते हो, ठीक है। तो सेक स्क्वायर टी का समाकलन क्या होता है, टेन टी, तो ये आपका हो जाएगा टेन टी के स्थान पर एक्स बाई टू, और एक्स बाई टू का जब अवकलन, अवकलन करते हो तो वन बाई टू ये आपका, सॉरी अपान में वन बाई टू आ जाता है, यानी आपका यहाँ पर टू आ जाएगा, ठीक है। आप देख लीजिएगा भाई एक्स बाई टू बराबर टी मानोगे तो डी एक्स बराबर आपका टू डी टी आ जाएगा, ठीक है। तो sec square t two d t हो जाएगा, तो टू यहाँ पर हमने लिख दिया है, ओके। आप मानकर अलग कर लीजिएगा, यहाँ पर हमने डायरेक्ट किया है। माइनस वन का समाकलन कितना होता है, एक्स के सापेक्ष करें तो एक्स हो जाएगा, प्लस सी आप लिख दीजिए, यही आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी यदि आपने पहले की क्लासों को किया है। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखते हैं, यहाँ पर जो भी फलन दिया गया है इसको भी आप क्या कीजिए भाई, आई के बराबर मानिए। इस फलन का हमें क्या करना है, with respect to x integration करना है, यानी समाकलन करना है। यहाँ पर भी आपको वही काम करना है, कोई अलग कार्य नहीं करना है। इसका इंटीग्रेशन करने के लिए देखिए हम क्या करेंगे, ऊपर कॉस एक्स लिखा है, नीचे वन प्लस कॉस एक्स लिखा है, तो ऊपर आप वन जोड़ दीजिए, वन आपका घटा दीजिए, अपान में वन प्लस कॉस एक्स लिखिए, ये वन प्लस कॉस एक्स लिखिए, बात आपकी एक ही है भाई, और ये आपका हो गया डी एक्स। अलग कर लीजिए भाई, ये आपका हो गया कॉस एक्स प्लस वन और अपान में कितना हो गया कॉस एक्स प्लस वन और डी एक्स हो गया, फिर माइनस वन अपान ये कितना हो गया कॉस एक्स प्लस वन और ये आपका हो गया डी एक्स। इतना तो कर सकते हो ना सभी लोग। अब देखिए ये चीज़ें आपकी हैं सेम ऊपर नीचे, तो ये कैंसिल हो जाएंगी, I equal to समाकलन हो जाएगा डी एक्स का माइनस, यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर आपको वही काम करना है, कॉस एक्स का ऐसा फार्मूला लगाना है जिससे आपका वन कैंसिल हो जाए, तो ये जाएगा वन अपान, देखिए ये आपका हो जाएगा two cos square x by two minus one, उसके बाद प्लस वन लिखा वो लिख दीजिए, अब माइनस वन प्लस वन ये आपका जीरो हो जाएगा। I equal to देखिए डी एक्स का समाकलन एक्स हो गया, माइनस लगाइए, वन बाई टू अचर पद है बाहर हो जाएगा, one upon cos square x by two ये आपका हो जाएगा sec square x by two और ये आपका हो गया d x. I equal to x minus one by two, sec square x by two का अभी आप लोगों ने समाकलन किया है, कितना आता है two tan x by two, तो लिख दीजिए two tan x by two और प्लस का सी, टू से टू आपका कैंसिल हो गया, I equal to आपको आंसर मिल गया x minus Tan x by two plus का सी। ये आपके इस क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर हो गया। बताइए समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर टेन में आपको क्या दिया गया है? फलन दिया गया है साइन की पावर फोर एक्स। इसको भी आप क्या करोगे, जो भी फलन दिया गया है इसको आप आई के बराबर मान लोगे। इस फलन का आपको विद रिस्पेक्ट टू एक्स क्या करना भाई, समाकलन करना है। इसका समाकलन करने के लिए आप क्या करोगे, I equal to उसको लिखोगे साइन स्क्वायर एक्स का भाई होल स्क्वायर और डी एक्स। ये आपका हो जाएगा आई इक्वल टू, इसको आप लिख सकते हो, देखिए कितना, आप जानते हो कि कॉस टू ए बराबर होता है one minus two sine square A, होता है कि नहीं होता है? तो आप यहाँ से साइन स्क्वायर ए की वैल्यू निकालोगे तो one minus cos two A और अपान में टू आ जाएगा। यानी इस साइन स्क्वायर एक्स के स्थान पर आप लिख सकते हो वन माइनस कॉस, यहाँ पर ए के स्थान पर कितना है भाई एक्स है, तो ये आपका हो जाएगा टू एक्स और अपान में टू, इसका होल स्क्वायर और इंटू में आपका हो जाएगा डी एक्स। आई बात समझ में? थोड़ा सा होल स्क्वायर आप ओपन कर लीजिए तो वन अपान टू का whole square one upon four हो जाएगा। और देखिए one minus cos two x का होल स्क्वायर ओपन करोगे तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा और माइनस टू ए बी तो टू कॉस टू एक्स हो जाएगा और प्लस का बी स्क्वायर यानी कॉस स्क्वायर आपका टू एक्स हो जाएगा और ये आपका हो गया डी एक्स। अब इस सवाल को थोड़ा इधर लगाते हैं, है ना, इसको हम यहाँ पर रफ किए दे रहे हैं, आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखिएगा भाई ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है आपके। तो देखिए ये आपका हो गया I equal to one upon four, है ना, और समाकलन के अंदर ये आपका हो गया one minus two cos two x, है ना, टू ए बी है ये आपका, और प्लस का ये आपका हो गया भाई कॉस स्क्वायर टू एक्स और ये आपका हो गया डी एक्स। तो I equal to देखिए ये वन बाई फोर हो गया, ठीक है, और ये one minus two cos two x plus cos square two के स्थान, टू एक्स के स्थान पर क्या ले सकते हो, देखिए आपने कॉस टू एक्स का फार्मूला पढ़ा है two cos square x minus one, ये माइनस वन इधर आ जाएगा तो ये आपका हो जाएगा, चलिए इधर भेज लेते हैं, ये आपका हो जाएगा cos two x plus one बराबर हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर एक्स, हो जाएगा कि नहीं बताइए। तो यहाँ से अगर आप कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकालोगे तो cos two x plus one by two हो जाएगा कि नहीं। अब चूंकि यहाँ पर टू एक्स है, यहाँ पर एक्स था तो यहाँ पर टू एक्स हुआ, यहाँ पर टू एक्स है तो यहाँ पर फोर एक्स हो जाएगा, यानी इसके स्थान पर आप लिख सकते हो cos four x plus one और अपान में टू, और ये हो जाएगा डी एक्स। ठीक है, हमने इस समीकरण से लिखा है, इसको यहाँ पर हम रफ किए देते हैं। अब ये आपका हो जाएगा आई इक्वल टू, क्योंकि हमारे पास इतना प्लेस नहीं कि हम ये सब लिखें। अब ये आपका हो जाएगा वन बाई फोर का गुणा वन से हो गया, माइनस इसका समाकलन अलग कर लीजिए आप, डी एक्स कर लीजिए, है ना, फिर माइनस वन बाई फोर का गुणा आप टू कॉस टू एक्स से करोगे तो ये वन बाई टू हो जाएगा, क्योंकि टू टू जा फोर होता है, और ये आपका हो जाएगा cos two x d x का समाकलन अलग प्लस वन अपान फोर का गुणा वन अपान टू से करोगे वन अपान एट, और समाकलन किसका हो जाएगा कॉस फोर एक्स, ब्रैकेट में इधर लिख देते हैं थोड़ा सा हम, cos four x plus one और इंटू में डी एक्स। ठीक है, यहाँ पर समाकलन का चिन्ह लगा लीजिए आप।
है ना, वन बाई एट लिख लीजिए, प्लस लगा लीजिए, ये प्लस यहाँ पर ना लगाइए। अब चलिए समाकलन कर लेते हैं। I equal to one upon four का समाकलन एक्स के सापेक्ष वन अपॉन फोर एक्स हो जाएगा, माइनस वन बाई टू, है ना। और कॉस टू एक्स का आप समाकलन करोगे तो टू एक्स बराबर भैया आप टी मानोगे, तो ये आपका डी एक्स बराबर हो जाएगा डी टी अपान में टू, तो ये कॉस टी हो जाएगा, कॉस टी का समाकलन कितना होता है साइन टी, तो ये हो जाएगा sine two x d t by two, यानी आप यहाँ पर टू से गुणा कर दोगे तो ये आपका फोर हो जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पर देखिए इसका करोगे तो फोर से गुणा हो जाएगा तो ये आपका हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, और कॉस फोर एक्स का आपका हो जाएगा sine four x plus one upon कितना हो जाएगा एट का एक्स के सापेक्ष हो जाएगा वन अपान एट, और ये आपका हो जाएगा एक्स हो जाएगा, यानी आपका आंसर हो जाएगा I equal to one upon four x minus one upon four, ये आपका हो जाएगा sine two x plus one upon thirty two sine four x plus one upon eight, और ये आपका हो जाएगा एक्स। आप चाहो तो इसको इसको सॉल्व भी कर सकते हो। I equal to देखिए इसमें ऊपर नीचे टू से आप गुणा कर लीजिए, है ना, हर बराबर कर लीजिए, तो ऊपर ये देखिए हर सेम हो गया, एक हर ले लीजिए, टू एक्स और एक्स ये मिलके आपका थ्री एक्स हो जाएगा माइनस वन अपान फोर, और ये आपका हो गया sine two x plus one upon thirty two sine four x plus का सी आप जोड़ दीजिए। ये आपके इस क्वेश्चन नंबर भाई टेन का आंसर हो जाएगा। मिला लीजिए भाई आप लोग, आप देख सकते हो ये आपके इस क्वेश्चन का भाई आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को क्वेश्चन नंबर टेन अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। ठीक है, मैंने अच्छे तरीके से आपको समझा दिया है, आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो। फिर हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। देखिए मैंने आप लोगों को प्रश्नावली समाप्त करने के लिए बोला है, लेकिन अगर समय ज़्यादा लग रहा है सवालों में तो जो एक दो रह जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, अगली क्लास में समाप्त हो जाएंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं फिर अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। भाई फिलहाल आपको क्वेश्चन कोई छोड़ कर नहीं चलना है, प्रत्येक क्वेश्चन पर जो है मेहनत करनी है और लगाना है। चलिए देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या बोला जा रहा है। ठीक, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लिख कर आ जाता है। ठीक है, आपके पास किताब नहीं है तब भी ठीक है, और किताब है तब भी ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन को भाई देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में बोला जा रहा है कॉस की पावर फोर टू एक्स दिया गया है। कितना दिया गया है? देखिए इसका मैं तरीका बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह है, I equal to यहाँ पर दिया है कॉस की पावर फोर और इंटू में टू एक्स। अभी same question question number ten जैसा है, इसको आप लिख सकते हो I equal to, बस थोड़ा सा कैलकुलेशन करना है, इसको लिख सकते हो कॉस स्क्वायर टू एक्स का भाई होल स्क्वायर डी एक्स। अब आप सभी लोग जानते हो कि कॉस टू एक्स बराबर होता है two cos square x minus one, यानी यहाँ से अगर आप कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकालते हो तो आ जाता है cos two x plus one upon में टू, आ जाता है कि नहीं आ जाता है? तो जब यहाँ एक्स होता है तब यहाँ टू एक्स होता है, दो गुना होता है। तो यहाँ पर अगर टू एक्स है तो इसके स्थान पर आप लिख सकते हो, देखिए कॉस स्क्वायर टू एक्स के स्थान पर लिख सकते हो cos four x plus one upon में टू इसका होल स्क्वायर और डी एक्स। अब तो सभी लोग इसका होल स्क्वायर ओपन कर लीजिए, वन अपान फोर जो है टू का स्क्वायर वन अपान फोर बाहर हो जाएगा और cos four x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स अलग हो जाएगा। इसका होल स्क्वायर ओपन कर दीजिएगा, जैसे अभी हमने क्वेश्चन नंबर आपके सामने टेन को सॉल्व किया था, बिल्कुल उसी तरीके से होल स्क्वायर ओपन कर दीजिएगा, अलग अलग समाकलन कर दीजिएगा, क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। बताइए हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हो जाएगा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन हम आगे सॉल्व नहीं करेंगे, आप लोग आगे इसको सॉल्व कर लीजिएगा। ये आपका क्या है भाई, एच डब्ल्यू है, तो उसको आगे आप सॉल्व कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर भाई ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या दिया जा रहा है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में दिया गया है साइन स्क्वायर एक्स अपान में वन प्लस कॉस एक्स। कितना दिया गया है, ये दिया गया है I equal to sine square x upon में दिया जा रहा है वन प्लस भाई कॉस एक्स दिया जा रहा है। काफी सरल क्वेश्चन है, अगर आप ध्यान से देखें बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल भी कठिन क्वेश्चन नहीं है। देखिए इसको आप क्या लिख सकते हो, आई इक्वल टू आ जाता है एग्जाम में तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो। साइन स्क्वायर एक्स को आप लिख सकते हो वन माइनस भाई कॉस स्क्वायर एक्स अपान में ये हो जाएगा one plus cos x d x. बस छोटा सा दिमाग लगाइएगा, यहाँ पर वन का स्क्वायर आप लिख सकते हो कि नहीं, तो ये आई इक्वल टू देखिए a square minus b square का फार्मूला लगा दीजिए, तो ये हो जाएगा वन माइनस कॉस एक्स यानी ए माइनस बी एक ब्रैकेट में और वन प्लस कॉस एक्स एक ब्रैकेट में, अपान में हो जाएगा वन प्लस भाई कॉस एक्स और ये आपका हो गया भाई d x. One plus cos x से वन प्लस कॉस एक्स आपका कट जाएगा, ये आपका हो जाएगा वन माइनस कॉस एक्स का डी एक्स। मतलब इसका जो है आपको समाकलन अलग अलग कर लेना है, आसानी के साथ कर सकते हो। ये वन डी एक्स अलग हो जाएगा माइनस कॉस डी एक्स अलग हो जाएगा। देखिए डी एक्स का समाकलन कितना हो जाएगा एक्स, और कॉस एक्स का कितना होता है भाई साइन एक्स होता है प्लस का सी आपका इस क्वेश्चन का भाई आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का। सरल क्वेश्चन था कि नहीं था? था, सारे क्वेश्चन सरल हैं, कठिन नहीं भाई, है ना। देखते हैं भाई अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह, बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के लायक है, ठीक है। देखिए भाई काफ़ी स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में कंफ्यूज भी हो जाते हैं। अनसाल पेपर उठा के देखिए भाई, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर भाई तेरह। देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर तेरह में आई इक्वल टू दिया जा रहा है कॉस टू एक्स। इस क्वेश्चन के भी हम ट्रिक बताएंगे आपको। कॉस टू अल्फा, जिससे आप कभी भूलोगे ही नहीं, अपान में कॉस एक्स माइनस का भाई कॉस अल्फा और ये आपका हो जाएगा डी एक्स, है ना, क्योंकि एक्स के पदों में आपका फलन दिया गया है, कहीं पर अचर पद भी है आपका कॉस अल्फा, तो इससे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखिए ये पूरा फलन ही कॉस के पदों में है, तो यहाँ पर कॉस टू एक्स का ऐसा फार्मूला लगाइएगा जिसमें कॉस आता है, यानी two cos square x minus one. यहाँ पर भी कॉस टू अल्फा में भी कॉस वाला ही फार्मूला लगाइएगा, उसके बाद सॉल्व कीजिएगा, बस ये आपका क्वेश्चन नहीं फंसेगा कहीं पर। आई इक्वल टू, देखिए कॉस टू एक्स के स्थान पर आप लिख सकते हो भाई, क्या लिख सकते हो भाई, two cos square x minus one लिख सकते हो कि नहीं, माइनस इसके स्थान पर लिख सकते हो two cos square alpha minus one, ठीक है, कॉस टू अल्फा के स्थान पर, और ये आपका हो गया कॉस एक्स माइनस का भाई कॉस अल्फा, और ये आपका हो गया डी एक्स।
I equal to आपका कितना हो जाएगा, इसको ओपन कर लीजिए, थोड़ा सा यहीं पर ओपन कर लेते हैं ना, जगह ज़्यादा नहीं लेना पड़ेगा। देखिए ओपन जैसे करेंगे ये प्लस हो जाएगा, अब ये प्लस वन ये माइनस वन जीरो हो गया, और ये two cos square x minus two cos square alpha में टू कॉमन ले लेंगे तो ये आपका हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स माइनस का कॉस स्क्वायर अल्फा अपान में आपका हो जाएगा कॉस एक्स माइनस का भाई कॉस अल्फा, और ये आपका हो गया d x. I equal to ये टू बाहर आ गया, इसमें a square minus b square का फार्मूला लगा दीजिए तो ये cos x plus cos alpha एक ब्रैकेट में हो जाएगा, है ना, और ये आपका cos x minus cos alpha एक ब्रैकेट में हो जाएगा, अपान में भाई कॉस एक्स माइनस का कॉस अल्फा और ये आपका हो गया डी एक्स। आप देख लीजिए ये चीज़ आपकी कट जाएगी, I equal to to हो गया, और कॉस एक्स का आप अलग समाकलन कर दीजिए, प्लस टू का गुणा भी तो होगा कॉस अल्फा से, और कॉस अल्फा का अलग करोगे, देखिए कॉस अल्फा आपका है अचर पद, और अचर पद का कभी समाकलन नहीं होता है। अचर पद हमने बाहर के लिए कॉस अल्फा है कॉस एक्स नहीं, तो कॉस अल्फा का आप समाकलन कर दीजिए साइन अल्फा, गलत हो जाएगा, ये कॉस अल्फा अचर पद है। अब इसका जब समाकलन करोगे तो I equal to हो जाएगा टू कॉस एक्स का समाकलन होता है साइन एक्स, और ये टू कॉस अल्फा है कॉस अल्फा रहने दीजिए, और डी एक्स का समाकलन कितना हो जाएगा एक्स, तो इसको आप एक साथ लिख सकते हो टू एक्स कॉस अल्फा और प्लस सी जोड़ दीजिए। ये भाई आपकी इस क्वेश्चन नंबर भाई तेरह का आंसर हो जाएगा। बताइए समझ में आई बात कि नहीं आई? बिल्कुल आई होगी, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में देखिए क्या दिया गया है। देखिए हम समय को लॉस नहीं करते हैं, ठीक है। आपको पढ़ाने के वक्त आपकी कमेंट को देखना, ये सब समय लॉस करने के आ, मतलब है, इनसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आप पढ़ाई करने के वक्त केवल क्वेश्चनों पर फोकस कीजिए, क्योंकि आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। तो कमेंट जो भी आपकी है वो कर दीजिए करिए, ठीक है। हम कमेंट को बाद में देख लेते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाने का प्रयास करते हैं। जिस मात्रा में कमेंट ज़्यादा होती है उस पर पहले फोकस करते हैं कि चलिए भाई ये प्रॉब्लम आप लोगों की है, इसको पहले दूर किया जाए, है ना। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौदह में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह में दिया गया है I equal to, मतलब मान लेते हैं जो फलन दिया गया इसको लिख लेते हैं। दिया गया है भाई कॉस एक्स, क्या दिया गया है कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स। तो यहाँ पर देखिए लिख लेते हैं भाई कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स। वैसे बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अपान में दिया गया है one plus sine two x d x. इस फलन का हमें समाकलन करना है। देखिए कितना मजेदार क्वेश्चन है, अभी देखिएगा ये आपका हो जाएगा I equal to, इसको आप लिख सकते हो कॉस एक्स माइनस का भाई साइन एक्स अपान में वन के स्थान पर आप देखिए लिख सकते हो साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स। इस सर्व समीकरण का मान वन होता है कि नहीं होता है, और साइन टू एक्स का फार्मूला होता है भाई टू साइन एक्स इंटू में कितना होता है भाई कॉस एक्स, और ये आपका हो गया भाई डी एक्स।
I equal to देखिए ऊपर हो जाएगा कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स, और नीचे अगर आप ध्यान से देखिए तो ये फार्मूला बन जाएगा cos x plus sine x का क्या भाई होल स्क्वायर, क्या बन जाएगा होल स्क्वायर, और ये आपका हो गया भाई डी एक्स। बताइए इतनी बात आप सभी लोगों को समझ में आई कि नहीं आई? बिल्कुल आई होगी, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, इसमें मान लेना है cos x plus sine x बराबर टी। क्यों मानोगे? क्योंकि इसी का तो अवकल गुणांक ऊपर अंश में लिखा है। ध्यान से देखिए भाई, cos x का अवकलन करोगे तो ये आपका हो जाएगा साइन x माइनस का, और साइन x का अवकलन करोगे cos x हो जाएगा, और t का ये आपका d t upon d x हो जाएगा, यानी ये आपका हो जाएगा cos x माइनस का साइन x डी एक्स बराबर डी टी। तो I equal to आपका हो जाएगा cos x minus sine x, d x के स्थान पर आप डी टी लिख सकते हो, अपान में इसको आपने कितना माना भाई टी स्क्वायर है तो टी स्क्वायर लिख दिया। I equal to ये आपका हो जाएगा टी की पावर माइनस टू का, टी के रिस्पेक्ट में आप समाकलन करोगे तो टी की power minus two plus one हो जाएगा, अपान में माइनस टू प्लस वन हो जाएगा, है ना, वही एक्स की पावर एन प्लस वन अपान में एन प्लस वन, तो ये आपका हो जाएगा टी की पावर माइनस वन अपान में कितना माइनस वन, यानी माइनस वन अपान कितना हो जाएगा टी और प्लस का सी। तो टी का मान रख दीजिए, तो minus one upon t, t की वैल्यू कितनी है आपकी भाई कॉस एक्स प्लस का साइन एक्स, है ना, और प्लस सी जोड़ दीजिए, यही आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौदह का। माइनस का one upon cos x plus sine x या one upon sine x plus cos x, ये आपके इस क्वेश्चन का भाई आंसर हो जाएगा। बताइए भाई समझ में आई बात कि नहीं आई? समझ में आई होगी, बिल्कुल आई होगी, क्योंकि क्वेश्चन हार्ड था ही नहीं। ठीक, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर भाई पंद्रह की ओर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कितनी दम है, है ना, देखते हैं कि सवाल में कितनी दम है। आपके आगे किसी भी सवाल में दम नहीं है, बस आप अपनी मेहनत को जारी रखिए, आपकी मेहनत के आगे कोई भी सवाल तगड़ा नहीं है। देखिए भाई क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा इस प्रश्नावली का। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखते हैं, इसको हम आई के बराबर मान लेते हैं और हमें समाकलन करना है भाई टेन स्क्वायर टू एक्स और इंटू में सेक टू एक्स। क्या भाई गजब का क्वेश्चन है, इसका हमें क्या करना है भाई समाकलन करना है। तो इसको देखिए हम कैसे समाकलन करेंगे, और बहुत ही आसान बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। सॉरी यहाँ पर हमने गलती से लिख दिया टेन स्क्वायर टेन क्यूब एक्स है, हो जाएगा I equal to tan cube two x को आप लिख सकते हो टेन स्क्वायर टू एक्स और इंटू में टेन टू एक्स और इंटू में भाई सेक टू एक्स, और ये आपका हो गया d x. I equal to आपका हो जाएगा, देखिए टेन स्क्वायर टू एक्स को आप लिख सकते हो sec square two x minus one और इंटू में टेन टू एक्स इंटू में सेक टू एक्स और ये आपका हो जाएगा डी एक्स। क्लियर हुई इतनी बात? अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, अब हम मान लेंगे कि सेक टू एक्स बराबर टी, सेक एक्स का समाकलन sec x into tan x होता है, तो ये आपका हो जाएगा सेक टू एक्स इंटू में टेन टू एक्स, है ना, टू एक्स का अगेन करेंगे तो टू आ जाएगा और डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा डी टी। तो इस टू को आप बटे में ले आइए, डी टी बाई टू हो जाएगा। तो आई इक्वल टू आपका हो जाएगा, देखिए इसको आपने टी माना है, टी स्क्वायर माइनस वन, और tan x into sec x d x के स्थान पर आप लिख सकते हो डी टी अपान में टू। अलग अलग भाई समाकलन कर लीजिए, तो वन अपान टू बाहर हो गया, इसका करोगे तो टी क्यूब अपान में थ्री हो जाएगा, इसका गुणा हो जाएगा माइनस वन का आपका कितना हो जाएगा टी हो जाएगा और अपान में टू उसको लिख दीजिए प्लस सी, टी का मान रख दीजिए बस वन अपान सिक्स, टी किसको माना है सेक टू एक्स को, तो ये sec cube two x minus sec two x और अपान में कितना हो जाएगा टू प्लस सी। बस यही आपके इस क्वेश्चन नंबर क्या, क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर हो जाएगा। इसमें आपको और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं आई? बस बताइए ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया होगा क्योंकि इसमें कोई दिक्कत ही नहीं। आपको टेन क्यूब टू एक्स को tan square two x into tan x कर देना था और टेन स्क्वायर टू एक्स को sec square two x minus one कर देना था, उसके बाद सेक टू एक्स बराबर टी मान लेना था, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखिए बाकी प्रश्नावली में जो भी क्वेश्चन बचे हैं वो आगे की क्लास में मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि क्लास ज़्यादा बड़ी अभी नहीं होनी चाहिए। अभी जल्दी मैंने क्लासों को अपलोड करना शुरू किया है, तो काफ़ी स्टूडेंट्स अभी हमसे जुड़ भी नहीं पाए हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए जिससे मैं ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को क्लासें प्रोवाइड कर सकूं और आपके बोर्ड एग्जाम का प्रिपरेशन बेस्ट तरीके से करा सकूं, ठीक है। चलिए फिर आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चनों के साथ। जय हिंद, जय भारत।